हेलो फ्रेंड्स आजो दो मरी साथे शेर कर इस 100% होटल जेवा स्वात साथे साउथ इंडियान स्टाल सांपार अन्ने चेटनी नी रसी तो होटेल वड़नी सीक्रेट रसीपी साथे बज़ार जेवा स्वात कलर अन्ने कंशिस्टन्सी साथे तयार थता सांपार ने बनावा मत्ते ना तो दमारे पेकेट वड़ा सांपार मसाला नी जरू पड़ से और ना तो बाफेली तुवेर दाड़ साथे परफेक्ट रेशियो अने अमुक टेप साथे तयार थती नाड़ियनी चक्नी ने धमें बनावीने लंबा समय सुधी स्टोर करी शको छो तो आ रेशिपी साथे तयार थता सांपार चक्नी 100% बज़ार जेवा खेपजी तेना थी पण वधू टेस्टी तयार थसे तो चालो रेशिपी शरू करिये लाखेली रेशिपी वीडियो साथे जोवा माटे गूगल प्ले स्टोर माथी डाउनलोड करोड नेहास कुक बुक आप साथे मारी चनलने सब्सक्राइब करी बैल आइकोन ने जरूर थी दपावो नवा रेशिपी वीडियो सावथी पेला जोवा माटे घरे एक दम होटल स्टाइ सामभार बनना वा थपेला माँ बे मोटी चमचलू तेल आट करी दईये अवे गरम तेल माँ अर्दी चमचली राय अने अर्दी चमचलू जीरू आट करी दईये तो राय जीरू थोड़ा ककडी गया छे अवे में या एक मोटी साइज नी डुंगली ना आरितना चोरस पीस करीली देला छे तेने अट करी ने डुंगली सेज ट्रांस्परेंट थाए त्यां सुझी तेने सोथे करीली देला छे तो लगबग 2 मिनिट जेऊ थाए गयो छे अने डुंगली सारेते सोथे थेने ट्रांस्परेंट थेगे छे आपड़े तेने ब्राउम नाथी करवानी हावे में या एक मीडियम साइज ना टमेटा ना थोड़ा मोटा टुकड़ा करीली देला छे तेने एड करीने हाई गेशनी फ्लेम पर टमेटा थोड़ा सोफ्ट थाए त्या सुधी तेने कुक करी लईये तो वगार मा टमेटा एड करवा थी ते सामबाने थोड़ो टेंगी स्वाधा पे छे अहीं आपने टमेटा ने एक ओवर कुक नथी करवाना बस ते थोड़ा सोफ्ट थाए त्या सुधी तेने कुक करवाना छे तो लगभग 2-3 मिनिट मा आपने टमेटा एक दम सारेते स्वाते थेग्या छे तो हवे गेसनी फ्लेम लो करी दईए अने मसाला मा अर्धी जम चेटलो हड़दर पावडर अने सामबानो कलर एक दम सरसावे तेना माटे एक जम चेटलो कश्मीरी लाल मर्चू पावडर एट करी ने मसाला ने तेल मा सार हेते मिक्स करी लए ठो मसाला ने आर MMोटा ग्लास । लू में पाणी ऐड करी देए साथे स्वाध प्रमाणे मीठ हुँ आने सामभार मा याट करवा माटे मैं थोड़ा शाग भाजी लिदेला छे तेमा अड़धा कप जेटला दूधी ना टुकडा अड़धा कप जेटला पमकीन एटले के कोडा ना टुकडा आने में याँ बे नंग्जेटली सरगवानी सिंगना टुकडा करीली देला छे तो सामभार मा याट करती वक्ते अपणे सागभाजी ने आरितना मीडियम साइज ना टुकडा माच कट करवाना छे अने में आई यहां 46 सावदिने डुंगडी ने आरितना 2 भाग मां डिवाट करी ली तेली छे तो 72 सावद इंडियन स्टाइल सामबर मां 6 नीं डुंगडी ने एटकरवामां आवे छे फण तमें ते नीजेगे डुंगडी ना मोठापीस पंड एटकरी शको छो तो सांबर बनावती वक्ते आसी वहते में साघ बाजी मां गाजा रर फॉणची, के पछी रिंगण ने पन apoyo आट करी शको छो आने जो गरमा शाघ बाजी ना होये तो तुम्ये फक्त दूधी आट करी ने पन सांबर बनावी शको छो तेस आग बजी साथे अपड़ू पाणी थोड़ू उकडवा लाईगू छे तो ये सामबर माई आट करवानी स्पेश्यल मसाला पेस्ट बनाओ माटे पैन माँ एक मोटी चम जिल्लू तेल आट करी दईये हावे तेमाँ एक नाई साइस नों हिंगनो टुकडो तो तामे तेनी जेगे पावडर हिंगनो उप्योगपण करी शको छो साथे अर्दी चम जिल्ला राईना दाना अर्दी चम जिल्लू जीरू एक चम जिल्ली अढ़तनी दाड एक चम जिल्ली चनानी दाड अर्दी चम जिल्ला मरीना दाना अड़ दी जम जेटला मेथी ना दाणा अने मिया या एक मोटी जम जेटला लीला थाणा ली देला छे तेने एड करी ने दाड सेज गोल्डन ब्राउन थाई त्या सुधी तेने स्वोत्य करी लेए तो लगबग 2 मिनिट जेऊ थाई गिऊ छे अने दाड सारी ते सोते थेगे छे हवे मिया या साथी आंट नंग जेटला सुखा कश्मीरी लाल मर्चा ली देला छे अने मिया या बे मोटी चमजेटला ताजा नाडे ना टुकड़ाली देला छे साथे एक इजजेटलो आदूनो टुकड़ो अने बे लसन नी कड़ी एड करी ने बद्धी जवस्तुने तीमा गेस पर 2 मिनिट माटे स्वोते करी लेए थो बद्धी वस्तु सारे ते स्वोते थाई गये छे आपड़ तेने ब्राउन नथी करवानी तो गेस नी फ्लेम बंद करी दाईए अने मिक्षर ने थोड़ू ठंडू थावा दाईए तावड़ू मिक्षर ठंडू थाई गयो छे हवे तेने पिस्वा माटे मिक्षर ज्यार मा एड करी दाईए साथे एक कप जिटलू पाणी एड करी ने बद्धी जवस्तु ने ग्राइन करी लेए धो बद्धी वस्तु ग्राइन थाई ने अपड़ी स्पेश्यल मसाला पेश तयार थेगे छे आ मसाला पेश साथे सांबानों स्वाद 100% बजार जेवो जाऊस तो लगबग पात्थी 7 मिनिट अपड़ा साग बाजी पाणी मा सार रिते उखड़ी ग्या छे तयार थेली मसाला पेश ने एड करी देए अने सांबानी तिखाष ने बैलेंस करीने खाट्टों मिठों स्वाद देवा माटे मिए याँ छो मोटी चम जेटलों गोल ली देलो छे स्याथे खटाष माटे मिए याँ अडधा कप जेटलों आमलीनु पाणी ली देलो छे अने हावे बद्धी जवस्तु ने मिक्स करी लगे तो बद्धी वस्तु मिक्स थाईने मसाला पेस्ट पाणी माँ एकदम सारे ते उगड़ी गए छे जेना ती सांबानों कलर एकदम मजार जेवा आवी गयो छे तो हाः ठाकन धाकी ने मसालापेश साथे सामभार ने मीडियम गेशि नी फ्लेम पर 20-25 मिनिट मंटे उकडवा दईये तो आसरेप सौथी इंपोर्टन्ट छे मीडियम गेशि नी फ्लेम पर अपलों सामभार साड रित उकड़ से तो तेमा मसाला पेशनी एकदम सरस फ्लेवार एड़ थाई जसे साजे अबड़ा शाक भाजी पड़ कूक थाई जसे तो लगबग 25 मिनिट जे उठाई ग्यू छे हवे ठाकर ने खोली लगिये तवल सामबर सार रिते उकड़ी गयो छे अने सामबर मा एड़ थाईला शाक भाजी ने चेक करिये तो ते छरी नी मदथी सेला एथी तूटी जाई छे मिन्स ते सार रिते बफाई गया छे तो हवे आजचे सवस इंपोर्टन पाट बजर ममडता सामबर मा बाफेली तूवे नी दाणने एड़ करवा मा नथी आवती भाण तेनी जग्या ए चणाना लोटनो उप्योक करवा मा आवे छे तो मिया या बे मोटी चमचितलो चणानो लोटली देलो छे तेमा थोड़ू पाणी एड करी ने लोटने सार रिते उगाडी लईये तो लोट सार रिते उगडी ग्योचे अने आर इतनु स्मूद मिक्षर तयार थे ग्योचे हवे तेने सामबर मा एड करी दईये हने सार रिते मिक्स करी लईये अने हवे तेनी साथे सामबान ने 5-7 मिनिट माटे उकाड़ी लई यह जो तमें चणाना लोटनी जगी आए बाफेली तुवे नी दाणने एट करवा मकता होई तो फक्त अरधा कप जेकली तुवे नी दाणने एट करी शको छो सामबान माँ जो दाणनो प्रमाण वधी जसे तो तेनो टेस्ट बराबन नहीं आवे तावड सामबान सार इते उकड़ी गयो छे अने सामबानी थिकनेस चमचा थी जोई तो ते आहर इतनो मीडियम थिक तयार थे गयो छे आपड़े तेने वधू पर तो गाटो नथी करवान तो ए सामबाने साव करता पहला तेनी उपर स्पेशल तडको आट करी देए तो तडका पैन माँ एक मोटी चमचलू तेल आट करी देए अवे तेमा एक चमचला राइन ना दाणा एक चमचली जटली चनानी दाड वनफो टीस्पून जटली मेथी ना दाणा आने एक चार नंग जेटला सुकालाल मट्चा अने थूड़ा लिम्डाना पान एटकरी ने तेने सोत्य करी लईए अने हवे गर्मा गरम वघार ने सांभार मा एटकरी दईए साधे थूड़ा कोथवी ना पान एटकरी ने बद्धी वस्तुने मिक्स करी लईए तो बद्धी वस्तु मिक्स थैने अपड़ो सांभार तयार थेग्यों छे जो एक वार आरीत सांभार बनावसो तो हंड्रेट परसंट बजार जिवोत स्वाद आवस तो है साउथ इंडिन स्टाइल नाड़ियानी चटनी बनावा पैंड मां एक मोटी चमचलू तेल एटकरी दईए हवे तेमां बे मोटी चमचली चणानी दाड एटकरी ने दाड सेज गोल्डन ब्राउन थाए तियां सुधी तेने सोते करी लईए तो जड़ानी दाड आपणी नाड़ियानी चटनी ने स्वाद नीसाथ एक ठिक्नेस आपसे जन्रली घरे चटनी बनावती वकते आपणी दाड़ियानी दाडन उप्योक करता हो ये छे चे अमेशा बद्धा नाज गरमां अवेलेबल होई छे धबड़ी दाड सारेते सोते थाई गे छे, अवे तेमा एक मोटी चमचेटला लिम्डाना पान, तीखाश माटे बे लीला मर्चाना टुकडा, अड़धो इंचेटलो आदूनो टुकडो, आने मिया या अड़धा कब जेटला सिंगना दाणा नाओ फोत्रानो भाग काडिने लेली देला छे, तो नाड़ियानी चट्नी माँ थोड़ा सिंगना एड करवा थी, ते चट्नी ने एक क्रीमीनेस अने थिकनेस आपसे, ते थी ते जरूर थी आड करवा, साथे खट्टाश माटे एक नाणी साइज ना आमलीना टुकडा ने एड करी देला छे, तेने एड क लेला कोप्रा ने थोड़ू सोते करवा थी, चट्नी नी सेल्फ लैफ एटले के ते लामबो समय सुधी सारी रहे छे, तावड़ू कोप्रू सारी ते सोते थेगियोचे, हवे गेसनी फ्लेम बंद करी देए, अने मिक्षर ने थोड़ू ठंडू थावा देए, ते बदी वस्तों ने ग्राइंट करी लेए, तो बदी वस्तों ग्राइंट थाई ने चट्नी नी पेश सयार थेगे छे, तो अवे तेनी उपर स्पेशियल तड़को करवा, पैंड मां एक मोटी चमचलू तेल एट करी देए, अवे तेमां एक चमचली राइना दाना, एक पिं पिंकचली ने टैने स्वोत के लिए, अवे गरमा गरम वगाने चट्नी मां एड करी दे ए, अने तेने सार से दो, थे अधन एक आधने चट्नी आपने घणी वार बनावता हुआँचे, अलल जो तमे 1 वार आर ही तेनने नाधनी चट्नी बनावाँछो तो तेनो स्वात होjust जेवो जाओ से तैयार थाईली आण नाड़िया नी चटनी ने तमें कुई पण एट एट कंटेनर मा भरी ने फ्रीजर मा एक महीना सुधी स्टोर करी शको छो तो घरे साउथ इंडियन स्टाईल 100% गेरेंटेड होटल जेवा स्वात सा थे सामभराने चटनी बनावा लखेली जोती होए तो मैं वेबसेट नी लिक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मा आपेली छे जो तमने मारी आज नी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्षन मा जरूर ठीके जो साजे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स मा शेयर कर जो अने मारी चैनले सब्सक्राइब करवानू ना बुल सो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथ है